मैं रविकांत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आज हम लोग बात करेंगे TORCH Test और TORCH infection के बारे में। क्या होता है टेस्ट, कौन-कौन से बैक्टीरिया या वायरस की वजह से होता है, क्या इसके कारण होते हैं, क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं और क्या इसका treatment किया जाता है। तो ये सभी बातें आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, तो बने रहिए वीडियो में मेरे साथ। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो TORCH infection या TORCH Test से पहले हम लोग इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं। तो टी का मतलब होता है टॉक्सोप्लाज्मोसिस, ओ का मतलब होता है अदर infection जैसे कि हेपेटाइटिस बी infection या फिर सिफिलिस का infection, आर का मतलब होता है रुबेला यानी कि जर्मन मीजल्स का infection, सी का मतलब होता है साइटोमेगालोवायरस infection और एच का मतलब होता है एच एस वी यानी हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस infection. तो ये जो पांच तरीके के बैक्टीरिया या वायरस जो होते हैं, इनके अगर infection हो जाता है, इसे हम लोग बोलते हैं TORCH infection, जो कि मोस्ट कॉमनली pregnancy के अंदर अगर हो जाता है तो जो भी बच्चा होता है उसके अंदर जो है मालफॉर्मेशन कर सकता है, ब्रेन डेवलप नहीं होना जैसे कि आइज़ डेवलप नहीं हो पाना, या फिर बच्चे में जो है कॉन्जेनाइटल ग्लूकोमा डेवलप हो जाना, या फिर स्किन पे रैशेज हो जाना, ऐसे बहुत तरीके के सिम्टम्स है जो कि कॉन्जेनाइटल मालफॉर्मेशन को इंडिकेट करता है। तो इस टेस्ट को यानी, यानी इस infection को पता लगाने को हम लोग बोलते हैं TORCH Test। TORCH Test जो होता है वो एक ब्लड टेस्ट होता है। इसके अंदर जो होता है, ये जो पांच तरीके के infection हमने पढ़े TORCH के, इनके अगेंस्ट अपना बॉडी क्या बनाती है, एंटीबॉडीज़ बनाती है। और जो एंटीबॉडीज़ है वो करंट infection में आईजीएम बनती है और अगर प्रीवियस infection है तो आईजीजी एंटीबॉडी बनती है। तो इन पांचों में से किसी भी माइक्रोब्स के अगेंस्ट अगर आईजीजी प्रेजेंट है, इसका मतलब उसको पुराना infection है, पहले प्रीवियस infection उस मदर को हो चुका है। लेकिन अगर आईजीएम एंटीबॉडी अगर उसके ब्लड में मिलती है, उसका मतलब उसे अभी फ़िलहाल infection है जो कि बच्चे के अंदर ट्रांसमिट होने का रिस्क होता है। तो आप लोग ये जो है एक रिपोर्ट देख रहे हैं, इस रिपोर्ट के अंदर जो है हम लोग देख रहे हैं टॉक्सोप्लाज्मोसिस आईजीजी, यानी जो इस रिपोर्ट में लेस देन थ्री है, जबकि नॉर्मल वैल्यू होती है सेवन पॉइंट टू से कम, यानी इस पेशेंट के अंदर ये कम है सेवन पॉइंट टू से, तो इसका मतलब ये नेगेटिव रिपोर्ट हो गया। ऐसे थर्ड नंबर पे रुबेला की आईजीजी जो है ट्वेंटी पॉइंट एट्टी हम लोग देख रहे हैं। इस पेशेंट के अंदर नॉर्मल जो होती है दस से कम है होना चाहिए, लेकिन ये बीस से ज़्यादा बीस है, इसका मतलब आईजीजी की वैल्यू बढ़ी हुई है। इट मीन्स आईजीजी जैसा कि मैंने बताया पुराना infection को इंडिकेट करता है, यानी प्रीवियस infection था जो कि अभी मदर से फीटस में नहीं जा सकता क्योंकि ये प्रीवियस infection था। लेकिन अगर रुबेला की आईजीएम अगर बढ़ी हुई होती जो कि नॉर्मल बीस से कम होती है, अगर आईजीएम जो है अगर ज़्यादा होती बीस से, तो उस कंडीशन में मदर को करंट infection होता है और वो मदर जो है ससेप्टेबल होती कॉन्जेनाइटल infection के लिए, यानी बच्चे के अंदर जो है infection ट्रांसमिट होने के लिए। तो अगला जो है साइटोमेगालो वायरस का जो आईजीजी है जो कि 119 है, जो कि 12 से कम होना चाहिए, तो इसमें भी साइटोमेगालो वायरस का जो है पुराना इन्फेक्शन रहा हुआ है इस मदर के अंदर। तो इस तरीके के इस तरीके से जो है हम लोग इस रिपोर्ट को पढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि जो पांच तरीके के इन्फेक्शन होते हैं, जैसे कि TORCH होता है, इस TORCH के अंदर जो इनमें से भी जो सबसे ज़्यादा कॉमनली होता है वो होता है साइटोमेगालो वायरस। जो सेकंड मोस्ट कॉमन होता है वो होता है टॉक्सोप्लाज्मोसिस, और थर्ड मोस्ट कॉमन होता है रूबेला। यानी सबसे ज़्यादा जो चांसेस होते हैं वो होते हैं साइटोमेगालो वायरस के। एक और पॉइंट है यहाँ पर कि pregnancy को तीन ट्राइमेस्टर में डिवाइड किया जाता है। तो पहले ट्राइमेस्टर यानी पहले तीन महीने में जो होता है अपने पास में रूबेला का इन्फेक्शन होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। दूसरे जो ट्राइमेस्टर होता है उसके अंदर जो अपने है साइटोमेगालो वायरस का इन्फेक्शन होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। और थर्ड ट्राइमेस्टर है उसके अंदर जो है टॉक्सोप्लाज्मोसिस के इन्फेक्शन जो है होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। अब अगर किसी मदर में TORCH का इन्फेक्शन है तो क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं उनको वन बाय वन हम लोग देखते हैं। तो अगर टॉक्सोप्लाज्मोसिस का अगर इन्फेक्शन हो जाता है अगर मदर के अंदर, तो वो क्या कर सकता है, बच्चे के अंदर हाइड्रोसिफेलस कोज कर सकता है, इंट्राक्रेनियल कैल्सिफिकेशन कर सकता है, और उसके जो रेटिना होती है उसमें इन्फ्लामेशन कर सकता है, रेटिनाइटिस कर सकता है। रूबेला का अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो वो थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा कर देता है, यानी जो बेबी का कलर होता है वो जो है ब्लूबेरी मफिन कलर होता है जब बच्चा पैदा होता है। और आई डिफेक्ट जैसे कि कैटरेक्ट है, ग्लूकोमा है, वो कर सकता है, रेटिनोपैथी कर सकता है, माइक्रोसिफेली हो जाता है यानी ब्रेन डेवलप नहीं हो पाता है, पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसस एक हार्ट का जो है मालफॉर्मेशन है वो ये हो सकता है, हियरिंग लॉस वगैरह हो सकते हैं। तो ये सभी साइन होते हैं रूबेला इन्फेक्शन के। अगर साइटोमेगालो वायरस का इन्फेक्शन हो जाता है, जो कि एक हर्पीस वायरस होता है, डीएनए वायरस होता है, अगर ये इन्फेक्शन हो जाता है मदर के अंदर तो बच्चे के अंदर जो है रेटिनाइटिस हो सकता है, इंट्राक्रेनियल कैल्सिफिकेशन हो सकता है और माइक्रोसिफेली हो सकते हैं, जो कि टॉक्सोप्लाज्मोसिस में भी हमने देखे थे। अगर हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस का इन्फेक्शन हो जाता है तो हाइड्रोसिफेलिस हो सकता है, स्किन लीजन्स हो सकते हैं, अल्सरेशन हो सकते हैं, माइक्रोसिफेली हो सकता है, ब्रेन अनडेवलप्ड रह जाता है। अब बात करते हैं treatment की। तो treatment डिपेंड करता है कि किस तरीके का इन्फेक्शन हुआ, यानी TORCH के अंदर टॉक्सोप्लाज्मोसिस है या रूबेला है या सिफिलिस है या हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस है या साइटोमेगालो वायरस है, कौन से वायरस या बैक्टीरिया से इन्फेक्शन हुआ है उसी के अकॉर्डिंग जो है treatment जो है थेरेपी स्टार्ट करी जाती है। मोस्ट केसेस में जो सिक्स मंथ का जो रेजिमेंट होता है वो देखा जाता है। इससे पहले जो है आइडेंटिफाई किया जाता है उस पर्सन में TORCH test से कि उसमें आईजीएम प्रेजेंट है। अगर आईजीएम किसी भी इनमें से माइक्रोब्स के अगेंस्ट अगर प्रेजेंट है तो ये treatment स्टार्ट किया जाता है, जो कि डिपेंड करता है अलग अलग वायरस या बैक्टीरिया के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये कुछ लिस्ट है, इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि पहला होता है एंटीवायरल मेडिसिन होती है कुछ, जैसे कि एसाइक्लोविर है, जेनसाइक्लोविर है, इसके अलावा और भी कुछ एंटीबायोटिक्स होती है जिनको स्टार्ट किया जाता है सिक्स मंथ के लिए। होती है जैसे स्पायरामाइसिन है वन ग्राम ओरली होती है, सल्फाडायजाइन होती है जो कि थ्री ग्राम डेली ओरली होती है, प्राइमेथामाइन होती है जो कि 25 से 100 एम जी डेली होती है ओरली, ल्यूकोवोरिन होती है 25 M G daily orally, trimethoprim होती है 10 M G पर के जी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग इसको देते हैं डेली, क्लिंडामाइसिन एंटीबायोटिक होती है। और अगर रूबेला का infection उसको प्रिवेंट करने के लिए जो है एमएमआर वैक्सीनेशन किया जाना चाहिए। और एमएमआर वैक्सीनेशन जो है वो pregnancy में जो है रिकमेंड नहीं किया जाता है क्योंकि ये लाइव वैक्सीन होता है। अगर कोई मदर को एमएमआर वैक्सीनेटेड किया जाता है तो उसमें जो है pregnancy प्लान करने से 28 दिन पहले ही इसको वैक्सीनेट किया जाता है। तो ये कुछ कॉमन जो है treatment मॉडलिटीज़ है जिनका यूटिलाइज करके जो है torch के infection को प्रिवेंट किया जा सकता है। तो आज के इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर दें। क्वेश्चन है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा infection torch infection में शामिल नहीं है। तो चारों ऑप्शन आप लोग देख पा रहे हैं, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए कि कौन सा infection torch के infection में शामिल नहीं होता है। तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर दे ताकि मुझे पता लगे कि आज का लेक्चर आपको समझ में आया या नहीं। आज का वीडियो कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you very much.